हेलो फ्रेंड्स, मैं संध्या आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल में Gardening विद Sandhya में। आज मैं नर्सरी गई थी तो सोचा आपको भी घुमा देती हूँ। देखिए, ये है सिंगोनियम जो कि इंडोर प्लांट है, ये बहुत अच्छा है। ये क्रोटन, ये भी इंडोर प्लांट है, ये भी बहुत अच्छा लगता है। ये है बिच्छू, बिच्छू ग्रास। ये है चिड़चिड़ा, ये भी इंडोर प्लांट है, सारी इंडोर प्लांट। ये ड्रेसिना, ये भी इंडोर प्लांट है। ये सारी इंडोर प्लांट की वैरायटी हैं, बहुत अच्छे लगते हैं ये सब। अपने घर में आप ज़रूर ऐड करिए। ये है Coleus, ये भी बहुत अच्छी लगती है। इसकी पत्तियाँ ऐसी दो कलर में होती हैं, बहुत अच्छा लगता है Coleus. ये है मॉन्स्टेरा, ये भी बहुत अच्छा लगता है, ये भी इंडोर प्लांट है और ये लिविंग एरिया में अगर रखे बहुत अच्छा लगता है। ये है आम का पौधा, ये मेरे यहाँ लगा हुआ है। ये ब्राह्मणी जो कि एक औषधि होती है, ये हार्डली बीस रुपए में मिल जाता है ब्राह्मणी। ये है मंडेला, वाइट कलर का मंडेला, देखिए कितना अच्छा फ्लावर लग रहा है। ये है टटल हार्ट, देखिए कितना सुंदर लग रहा है और ये हैंगिंग बास्केट में ही अच्छा लगता है। ये है क्रोटन, क्रोटन की कितनी ढेर सारी वैरायटी है, अलग-अलग क्रोटन। ये है गुलदाउदी और ये गुलदाउदी सारे अलग कलर में, और यही सही समय है गुलदाउदी लगाने का। अगर आपके घर में पहले से गुलदाउदी लगा है तो उसकी कटिंग लेके भी आप लगा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। मेरे पास एक कलर का ही गुलदाउदी था, पिंक कलर का, मुझे और अलग-अलग कलर चाहिए थे तो इसी वजह से मैंने गुलदाउदी लिया। ये है मनोकामनी का पौधा जो कि बहुत शुभ माना जाता है। और ये है ये है नरगिस का पौधा जो कि ये भी बहुत सुंदर लगते हैं, इसके अच्छे गुलाबी कलर के फूल आते हैं। ये है बोगनवेलिया जो कि ये भी बहुत अच्छा लगता है। बोगनवेलिया तो आप देखे ही होंगे, कई घरों में लगा रहता है। ये है नाग चंपा, ये भी बहुत अच्छा लगता है, इसमें वाइट कलर के फूल आते हैं। ये है चांदनी, इसमें देखिए कितनी अच्छी इसकी पत्तियां लग रही है और वाइट कलर का होता है। ये है सैपरा, ये भी इंडोर प्लांट है। और ये है ये है ग्लेजिया, ये भी बहुत अच्छा लगता है। ये भैया हमें बता रहे हैं कि अगले पंद्रह दिन में कौन-कौन से पौधे आएंगे। इन्होंने बताया कि पिटोनिया और ये गेंदा, ये सारे अभी आ जाएंगे अगला पंद्रह दिन में और फूल से भर जाएगा, तब आप आके लीजिएगा।
जैसा कि भैया का कहना है तो मैं पंद्रह दिन के बाद जाऊँगी। ये है बागबानी नर्सरी, मेरे घर के पास है, जहाँ से मैंने पौधे अभी आपको दिखाए लेते हुए। ये इसी नर्सरी से लिए हैं और यहाँ पे बहुत ठीक रेट में सारे पौधे मिल जाते हैं तो मैं यहीं पे अक्सर जाती हूँ। चलिए घर चलते हैं और दिखाते हैं मैंने क्या क्या लिया आपको। अब हम घर पे आ गए हैं, आइए आपको दिखाते हैं कि मैंने क्या क्या लिया है। ये है पहला Coleus का पौधा लिया। देखिए कितना हेल्दी पौधा है, ये ज़रूर आप देखें कि हेल्दी हो। ये है गुलदाउदी, दोनों अलग कलर की गुलदाउदी है, पर कौन कौन सा कलर है ये मुझे पता नहीं है क्योंकि अभी बहुत छोटा है। जब इसमें से फूल खिलेंगे तभी पता चल पाएगा कि कौन से कलर का गुलदाउदी है। ये दोनों अलग अलग कलर का गुलदाउदी है। ये कैसे पता चलता है, ये नर्सरी वाले भैया ही बताते हैं क्योंकि इसकी पत्तियाँ अलग अलग होती हैं। ये है सिंगोनियम जो कि मैंने दिखाया था, इंडोर प्लांट। और ये है गुल मेहंदी। ये भी कौन सा कलर है ये मुझे पता नहीं है क्योंकि अभी बहुत छोटे पौधे हैं, इसमें से फ्लावर निकलेंगे तभी पता चल पाएगा। ये है टर्टल हार्ट, ये तो हैंगिंग बास्केट में ही लगाऊंगी और ये मैं अभी लगाऊंगी ही नहीं, तीन चार दिन इसे एडजस्ट होने दूँगी अपने घर के एटमॉस्फेयर में। आप भी अगर कोई भी पौधा लेके आए तो मैं आपको ये पिछली बार भी वीडियो में बताया था कि तुरंत मत लगाएं, उसे अपने घर में एडजस्ट होने दें एटमॉस्फेयर में, तो उसका सर्वाइव करने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। वरना अगर तुरंत लगाएंगे तो वो सर्वाइव नहीं कर पाता है, कभी-कभी वो सूख जाता है, मरसा जाता है। इस वजह से इसको एडजस्ट होने दें तीन चार दिन अपने घर के अंदर। और ये जो उसके घर बगल में गमले रखे, मेरे पास गमले नहीं थे लगाने के लिए, तो मैंने दस इंच के गमले भी लिए हैं वहाँ से। और ये जो देखिए Coleus के पौधे में आप देख रहे होंगे कितनी छोटी-छोटी सी लीव्स हैं, ये बेबी लीव्स। ये देखिए, ये ज़रूर देख के अगर आप कोई भी पौधा ख़रीदते हैं तो उसको देख, ये ज़रूर देखें कि उसमें छोटी-छोटी सी ब्रांचेस निकली हों और वो हेल्दी हो, उसमें रूट्स डेवलप हुई हों, तभी लीजिए। तो ये मरने के चांसेस कम होते हैं और लगने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। मैंने देखिए लिया हुआ है जिसमें बेबी, इसमें सिंगोनियम में भी देखिए बेबी लीव्स दिख रही होंगी आपको। तो ये हेल्दी प्लांट होता है, ये आराम से लग जाता है। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो आप please like, subscribe and comment करें और कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि आप इस मौसम में कौन-कौन से पौधे लगा रहे हैं। और मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।
जब मैं इसे लगाऊंगी तो आपको दिखाऊंगी कि इसकी मिट्टी कैसे प्रिपेयर करी है मैंने। उसके उसके लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा और मेरी अगली वीडियो का इंतज़ार करना पड़ेगा। धन्यवाद, बाय बाय।